हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, इंग्लिश भाषा इंप्रूव करने का एक बेहतरीन तरीका है मूवी के सबटाइटल्स। जी हाँ दोस्तों, मूवी के सबटाइटल्स से आप आपकी इंग्लिश भाषा इंप्रूव कर सकते हो, इंग्लिश बोलना सीख सकते हो। तो उसी प्रकार कुछ मूवी के सबटाइटल्स मैं इस वीडियो में लेके आया हूँ, जिनकी मदद से आपको इंग्लिश भाषा इंप्रूव करने में सहायता मिलेगी। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो सबसे पहला वाला सेंटेंस देख ले दोस्तों, तुम अपनी बातों से पलट नहीं सकते। बहुत ही यूजफुल सेंटेंस है, अक्सर हम ये बोलते रहते हैं कि तुम अपनी बातों से पलट नहीं सकते। You can't go back on your word, you can't go back on your word, तुम अपनी बातों से पलट नहीं सकते। अगला वाला सेंटेंस देख ले दोस्तों, ये तो बहुत अफसोस की बात है कि तुम नहीं आ सकते। ये तो बहुत अफसोस की बात है कि तुम नहीं आ सकते। It's a great pity, it's a great pity that you can't come, it's a great pity that you can't come. ये तो बहुत अफसोस की बात है कि तुम नहीं आ सकते। अगला वाला सेंटेंस देखते हैं दोस्तों, मैं बड़ी उम्मीदों के साथ आया था। मैं बहुत बड़ी उम्मीदों के साथ आया था। मैं बहुत बड़ी उम्मीदों के साथ आया था। I came with the great expectations. उम्मीदों को कहते हैं इंग्लिश में एक्सेप्टेशंस। सो ये वर्ड आप नोट कर सकते हो, इस पर आप तीन चार सेंटेंसेस बना सकते हो। मैं बड़ी उम्मीदों के साथ आया था। I came with great expectations. आया था है तो इसमें कम का सेकंड फॉर्म लगा है केम। सो अगला वाला सेंटेंस देख ले दोस्तों, तुम्हारे पास इतना पैसा नहीं है। तुम्हारे पास इतना पैसा नहीं है। You don't have that much money, you don't have that much money. तुम्हारे पास इतना पैसा नहीं है। तो अगला वाला सेंटेंस देख लें दोस्तों, जो तुमने वादा किया था, जो तुमने वादा किया था वो तुम्हें करना पड़ेगा। You have to do what you promised, you have to do what you promised. तुमने जो तुमने वादा किया था वो तुम्हें करना पड़ेगा। You have to do what you promised. Promised यानी वादा, वादा किया था तो ये प्रोमिस्ड आया है, वरना प्रोमिस होता। सो, अगला वाला सेंटेंस देख ले दोस्तों, क्या तेरे माँ बाप ने तुझे तमीज़ नहीं सिखाई? क्या तुम्हारे माँ बाप ने तुझे तमीज़ नहीं सिखाई? Didn't your parents teach you manners, didn't your parents teach you manners. Manners यानी तमीज़। सो, अगला वाला सेंटेंस देख ले दोस्तों, अगर तूने फिर से ऐसा किया तो मैं तुझे गिरफ्तार करवा दूंगी। अगर तूने फिर से ऐसा किया तो मैं तुझे गिरफ्तार करवा दूंगी। If you do this again I will have arrested.
If you do this again I will have you arrested. So अगला वाला सेंटेंस देख लेते हैं दोस्तों। मैं किसी ऐसी जगह जाना चाहता था जहां मैं पहले कभी नहीं गया था। मैं ऐसी जगह जाना चाहता था जहां मैं पहले कभी नहीं गया था। I wanted to go somewhere I would never been before. I wanted to go somewhere I would never been before. मैं किसी ऐसी जगह जाना चाहता था जहाँ मैं पहले कभी नहीं गया था। सो, अगला वाला सेंटेंस देख लें दोस्तों। मेरा यहाँ आने की मेरी मे, मेरे यहाँ आने की सिर्फ ये एक ही वजह है। मेरा मेरा यहाँ आने की सिर्फ यही एक वजह है। That's the only reason I came here. That's the only reason I came here. मेरे यहाँ आने की सिर्फ यही एक वजह है। That's the only reason I came here. So अगला वाला सेंटेंस देख ले दोस्तों। जब तुम चुप रहते हो तो अच्छे लगते हो। जब तुम चुप रहते हो तो अच्छे लगते हो। You look good when you are quiet. जब तुम चुप रहते हो तो अच्छे लगते हो। You look good when you are quiet. So अगला वाला सेंटेंस देख ले दोस्तों। चाहे कुछ भी हो जाए बस मुस्कुराते रहें रहना। चाहे कुछ भी हो जाए बस मुस्कुराते रहना। No matter what happens just keep smiling. No matter what happens just keep smiling. चाहे कुछ भी हो जाए बस मुस्कुराते रहना। अगला वाला सेंटेंस देख लें दोस्तों। लास्ट सेंटेंस है, हम वहाँ जाएंगे या नहीं इसका फैसला करना तुम्हारे हाथ में है। हम वहाँ जाएंगे या नहीं इसका फैसला करना तुम्हारे हाथ में है। It's up to you to decide whether we will go there or not. It's up to you, ये तुम्हारे ऊपर है, to decide whether we will go there or not. So दोस्तों ये सारे सेंटेंस बहुत ही यूज़फुल थे, हम अक्सर ये बोलते हैं, तो इन पे आप प्रैक्टिस कर सकते हो, इस पे तीन चार और सेंटेंसेस बना सकते हो। सो, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं हमारे अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक से ज़रूर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं हमारे अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, keep learning, keep smiling.